दुश्मन का दुश्मन दोस्त जी हाँ यही है पॉलिसी अब इसराइल की इसराइल के बहुत बड़े नेता साथ जी हाँ जिनकी बहुत माननेता है और पावरफुल व्यक्ति है इस दियाब एक सभा को सम्भोधित करते हुए कहां कि अपने देश को हमारी सरकार को इरान के द हजरात मौतरम कुर्द कुर्द वो लोग हैं जो एरान में पाए जाते हैं बॉर्डर के इलाकों पर वो रहते हैं और खासकर वो तुर्की पर भी हमला करते हैं और यही कुर्द सीरिया में भी मौजूद हैं तो सार ने कहा कि इन कुर्द के साथ हमें गहरे और मजबूत रिष्टे बनाने चाहिए। कुर्द के साथ साथ एक और गुरुप है दुरुजी उसको दुरुजी भी बोलते हैं ये संगटन इस्पेशली ये गुरुप ये मिलिटरियन गुरुप खासकर सीरिया में है जो सीरिया की गवर्मेंट के खिलाफ तो सीरिया की गवर्मेंट के अगेंस बशरल असद के अगे तो यानि यह आज की दुनिया की पॉलिसी है कि कोई आतंकी संगटन हो तो अपने फायदे के लिए उनसे हाथ मिला लो और अगर कोई अपनी जमीन के लिए लड़ रहा हो तो उसको आतंकवादी गोशित कर दो आप समय रहे हैं सार ने कहा है कि इन तमाम चीजों से सबसे तीस से नॉर्मलाइजेशन करना होगा आप समझ रहे हैं यह इसराइल का नया प्लान है कि जो इरान के दुश्मन हैं उनसे हाथ मिला लो उनको हत्यार दो उनसे रिश्टे मजबूत करो और उनके जरीए उनही के मुलक पर इरान पर और आस पास के छेतरों पर हमला करवाओ और अरब देशों के साथ दोस्ती करो ताकि वो इरान का साथ न दे और हमारे खिलाप न बोले और जबरदस तरीके से साओधी अरब के साथ नॉर्मलाइजेशन कर लो और मुहम्मद बिन सल्मान तो आप जानते हैं तड़ाप रहा है अगला इंसानी कैसे भी हैं अभी पीछले ही हफते आपने सुना और मैंने बताया था कि तुर्की के अंदर आतंकी हमला हुआ और उसकी जिम्मेदारी पीकेके यानि उन्हीं कुर्द निली जिन कुर्द के साथ अपने रिष्टे मजबूत और ताकतवर बनाने की बात इसराइल कर रहा है बताना च अब इसराइल के जो सार नेता ने ये बात कही दी कि पीकेके और इसराइल को साथ आजाना चाहिए मैं बताना चाहूंगा कि साथ आए नहीं वो पहले से ही साथ हैं इसराइल हमेशा हर आतंकी संगठन के साथ आगे दिखता है जर्मनी के अंदर जो पीकेके के संगठन के इसराइल के जंडे भी नजर आए यानि यहूदी पहले से ही यह दो बोलसार अब रहा है लेकिन यहूदी इन कुर्द आतंकियों के साथ पहले से है इसराइल और कुर्द के जंडे साथ जर्मनी में देखे जा रहे हैं फिलस्तीन के अंदर फिलस्तीन के इलाकों में यह तस्वीर देखिए हमास के चीफ और हमास के दूसरे लीडरों की तस्वीर दूसरे लोगों का पोस्टर लगाया गया था फिलस्तीन अथरुटी नहीं यानि फिलस्तीन की गौवर्वर्मन परी जो सिकेरुटी है उसने इन पोस्टर को हटा दिया में दोस्तों उधर नेतनियाहू और गवर्मेंट इसराइल की गवर्मेंट के खिलाफ इसराइल की संसत के बाहर लोगों ने जबर्दस तरीके से परदशन कुछ इस तरह से किया यह वीजूल देखिए कि अपने आग को चेंज से बांद लिया और मास्क पहन लिया और और यहूदियों की पिछले कई महीने से यही मांग है कि हम मास से डील करो लेकिन नेतनियाओ अकेला अपने दम पे इस जंग को बढ़ा रहा है जिसकी वज़ा से नेतनियाओ के खिलाब भी अब इसराइल के अंदर परदर्शन बढ़ते जा रहे हैं मेरे दोस्तों आपको बता दूँ कि इसराइल के परदानमंत्री नेतनियाओ के घर पर जो हमला हुआ था अब नेतनियाओ की इतनी फुस्सी हुई पड़ी है कि बेचारों को दस्त कब निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता चलते चलते जैसे टट्टी आती है तो पफीर होता इसराइली को देखने वाले जो डिपार्टमेंट है उसने गवर्मेंट से दो मिलियन इसराइली करंसी की मांग की है कि आप हमें ये फंड प्रोवाइड करवाईड करवाईए ताकि हम साहब नेतनियाओ के घर को और सिक्योर बना सकें उधर मेरे दोस्तों जैसा आपको कल इसराइल ने वो कदम उठा लिया है बिल पास कर दिया है ऐसा बिल पास हुआ है जिसके बाद अब यू एन और डब्लू ए ना गाजा के अंदर मदद कर पाएगा ना फलिस्तीन के अंदर मदद कर पाएगा ना वो किसी तरह का खाना तक भी बाद पलब एंटर ही बंद हो ये इसराइल ने कर दिया है। मेरे दोस्तों इसराइल को पहले धंकी दी गई थी कि अगर UNRWA को इसराइल कहीं से भी बैन किया तो UN की मेंबर्शिप इसराइल की चीन ली जाएगी लेकिन इसके बावजूद इसराइल ने UNRWO को बैन कर दिया है। उधर फिलिस्तीन के समर्थन में इसराइल के खिलाफ लंदन में परदर्शन तेज होते जा रहे हैं। झाल्च में इसराइले जार्शन परूएफ इसराइल कि लिलिस्तीन के समर्स नेहां कि लाता है। इन परन परेंग झाल्च में इसराइल्च कर दोर्शन दिया है। उदर जॉर्डन के अंदर अमेरिकी अमबेशी के बाहर जॉर्डन के लोग परदर्शन कर रहे हैं अर्भ भप भप ररभ के विजिअ लेत साउो लॉर्डन के लेऊ्णर के लोग के ंदर्ऑन puisque अमेरिकी तर्टनी के अपो के लग mois थेत सााउसी झायार्न के लोग सूनियार्खन के तंदर और ये अरपना एंजी उजाया ज о सुरह विजिए वहां ले चलू कैनेडा तो कैनेडा में भी इसराइल के खिलाफ परदर संजारी है आईए बापस अब मैं इसराइल ले चलूँ तो ये वीजूल देख लीजिए इसराइल के ही परदानमंत्री नेतनियाओं के खिलाफ यहूदी लाखों की तादाद में सडकों पर परदर्शन कर रहे हैं उधर मेरे दोस्तों फैटाइ गूरूप ने फिलिस्तिन अथरोटी की गवर्मेंट ने इंडरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट को सुबूत दे दिये हैं चाहिए है, देखिए लिए लिए लुगार लोगार को अधर लेवनान ने भी इंडरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट में और यूए में किमप्लेइन फाइल की है इसराईल के खिलाफ कि इसराईल ने पٹ्रकारों को भी लिए लिएशना बना कर कतल किया है फिर दोस्तों फिल हाल की कि इस रिपोर्ट में इतना ही इस बार कोट का इस्तमाल गाजा और फलिस्तीन थे मिया की जिए दोनों हाथ बुलंद करके पूरी दुनिया में शान्ती और अमन के लिए चैन के लिए जंग बंदी के लिए दुआ कीजिए मैं हूँ रजा और आप देख रहे दे रजाग्राफी अनिस्क्रिप्टिड जैहिन